क्या आपके बाल सफ़ेद होने लगे हैं या बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, हल्के भी होने लगे हैं, सोकर उठने के बाद पिल्लों पर बाल होते हैं? तो मेरा आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। आज मैं आपको ऐसे तेल की रेसिपी बताने वाली हूँ जिससे आपके बाल तीन महीने में नेचुरल तरीके से काले, घने, सॉफ्ट और सिल्की हो जाएंगे। अगर आप अपने बालों को काला करने के लिए कलर लगाते हैं तो कलर ना लगाकर आप ये तेल लगाएं। इसके रेगुलर यूज़ से आपके बाल Naturally Black होने शुरू हो जाएंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए Monikazz DIY को subscribe जरूर करें। तो आइए फटाफट से देख लेते हैं तेल बनाने का आसान सा तरीका। ये है शिकाकाई की फलियां। हमें शिकाकाई का पाउडर चाहिए। मेरे पास ये फलियां हैं तो मैं इसको मिक्सी के ड्राई ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका पाउडर तैयार कर लूँगी। अगर आपके पास शिकाकाई का पाउडर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में हमें चाहिए मेहंदी की सूखी पत्तियां। ये मार्केट में इजीली पंसारी से आपको मिल जाएंगी। एलोवेरा जेल, ये भी हर घर में आजकल मिलता है। तो एलोवेरा जेल भी हमें डेढ़ से दो चम्मच चाहिए, तो ये भी हम फ्रेश ही यूज़ करेंगे। तो इस तरह से मैंने एलोवेरा जेल निकाल ली है। तो डेढ़ से दो चम्मच हमें एलोवेरा जेल चाहिए। अब मिक्सी के चटनी जार में दस से बारह पत्ते हम तुलसी के डालेंगे। एक छोटे साइज़ का प्याज हम इसमें काट कर डालेंगे। हम सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि प्याज बालों की रीग्रोथ के लिए कितना अच्छा होता है। आजकल मार्केट में बहुत सारे अनियन ऑयल मिलते हैं। पाँच से छः कलियां लहसुन की डाल लेंगे। अगर आपको इससे एलर्जी है तो आप स्किप कर सकते हैं। एलोवेरा जेल डाल देंगे। मेहंदी की सूखी पत्तियां एक चम्मच डाल लेंगे। पिसी हुई मेहंदी आप इस्तेमाल ना करें क्योंकि मार्केट की पिसी मेहंदी में मिलावट होती है। थोड़ा सा सरसों का तेल डाल लेंगे और फिर इसका पेस्ट बना लेंगे। तो पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अगर आप इसे नारियल के तेल में बनाने वाले हैं तो नारियल का तेल डालकर इसको पेस्ट बना लें। तो मैं इसे सरसों के तेल में बनाने वाली हूँ, तो मैंने इसमें सरसों का तेल डालकर इसका पेस्ट बना लिया है। तो आइए अब तेल बनाना शुरू करते हैं। तेल बनाने के लिए मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। आप भी लोहे की कढ़ाई में ही इस तेल को बनाएं। ढाई सौ एम एल मैंने सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो आप इसे नारियल के तेल में भी बना सकते हैं। मैं इसे सरसों के तेल में बनाने वाली हूँ। तो कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और जो पेस्ट हमने बनाया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम बाकी का सामान डालेंगे। तो एक चम्मच हम इसमें डालेंगे आंवला पाउडर। ये घर में सुखाया हुआ आंवला पाउडर है। एक चम्मच इसमें शिकाकाई का पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच मेथी दाना पाउडर, एक चम्मच नीम पाउडर डालेंगे। तो अगर आपके सिर में कोई भी बालों में इन्फेक्शन होगी तो वो भी इससे दूर हो जाएगी। और एक चम्मच हम इसमें कड़ी पत्ता का पाउडर डालेंगे। ये भी घर में सुखाया हुआ कड़ी पत्ते का पाउडर है। तो अब इन सारी चीज़ों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे गैस पर रखेंगे। तो लो फ्लेम पर हम इसको अच्छे से पकने देंगे ताकि सारी चीज़ों का अच्छे से असर इस तेल में आ जाए। तो स्लो गैस पर हम इसे 15 से 20 मिनट तक पकाते रहेंगे। तो आप पास खड़े होकर ही इस तेल को बनाएं, बीच-बीच में इसको हिलाते रहें। स्लो गैस पर पकाते हुए इसे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। तो जैसे जैसे हम इसे पकाते जाएंगे इसकी झाग ख़त्म होती जाएगी। तो अभी तेल बनकर तैयार है, सारी झाग ख़त्म हो चुकी है। तो अभी गैस को ऑफ कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, क्योंकि अभी हमें इसमें कुछ और चीज़ें भी डालनी है। तेल पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो अभी हम तेल को छानेंगे। तेल छानने के लिए मैंने एक स्टील की छलनी के अंदर एक कॉटन का कपड़ा रखा है। अब हम इसमें तेल छान लेंगे ताकि इसमें जो भी मटेरियल हमने डाला था वो हम अच्छे से छान लें, ताकि बालों में जब हम तेल लगाएं तो तेल ही लगे, वो सारा मटेरियल हम निकाल देंगे। इस तेल को आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस तरह से हम अच्छे से तेल को निचोड़ कर छान लेंगे। तेल का कलर आप देख सकते हैं कि कितना ब्लैक बना है और इस तेल के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। जैसे जैसे आप इसे लगाते जाएंगे आपको फ़र्क खुद ही महसूस होने लगेगा। तो कुछ इस तरह से मैंने तेल को अच्छे से छान लिया है। आप देख सकते हैं आपका तेल भी ऐसा ही बनेगा। तेल को पूरी तरह से ठंडा होने पर हम इसमें दो विटामिन ई के कैप्सूल डालेंगे। विटामिन ई भी बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो ये सबसे लास्ट में डालना है। तेल को ठंडा होने पर हम इसमें मिलाएंगे। तो अभी इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कैस्टर ऑयल। ये भी मार्केट में आपको किसी भी मेडिसिन शॉप से इजीली मिल जाएगी। तो दो चम्मच हम इसमें कैस्टर ऑयल के डालेंगे। ये भी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अब इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बालों को तीन महीने के अंदर काला, घना, शाइनी, सिल्की बनाने के लिए तेल बनकर तैयार है। इस तेल को आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। हो सके तो आप हफ्ते में दो या तीन बार इस तेल को हल्के हाथों से मालिश करके लगाएं। आपको बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट बहुत जल्दी मिलेंगे, फ़र्क आप खुद महसूस करेंगे। तो अभी मैंने तेल को एक कांच की बोतल में डाल दिया है। आपके पास जो भी बोतल हो आप उसमें डाल सकते हैं। और जब भी आपको इस तेल को लगाना हो तो तेल को अच्छे से पहले शेक कर लें और फिर आप बालों में हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस तेल को लगाएं ताकि जड़ों में ये तेल लगे और आपके बालों पर जल्दी से जल्दी इसका असर होना शुरू हो। जैसे जैसे आप इसे लगाते जाएंगे फ़र्क आपको खुद ही दिखने लगेगा, आपके वाइट हुए बाल भी ब्लैक होने शुरू हो जाएंगे। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, इस तेल को ट्राई ज़रूर करें और फिर कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। ये आजमाया हुआ तेल की रेसिपी है। Thank you for watching my video. मिलती हूँ एक और नए यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहें Monikazz DIY.